हेलो बच्चों, आज मैं आपको दिखाने जा रही हूँ औपचारिक पत्र का प्रारूप। आप औपचारिक पत्र कैसे लिखें? तो इसके, इसको लिखने के दो तरीके हैं। पत्र का प्रारूप जो वन है, ये प्रारूप आप तब लिखेंगे जब आपने पत्र डाक अधिकारी को लिखना हो, बस अधिकारी को लिखना हो, विद्युत अधिकारी को लिखना हो, ठीक है, जल विभाग में लिखना हो या किसी समाचार संपादक को लिखना हो। तो आप पत्र का प्रारूप वन प्रयोग में लाएँगे। सबसे पहले अपना पता लिखेंगे, परीक्षा भवन, कक्ष संख्या दो, का का गा विद्यालय। अगर आप लिख रहे हैं किसी विद्यालय या छात्रावास में रह के, विद्यालय के छात्रावास में, आवास किस नगर में ये बताइए, अपना पता लिखिए। उसके बाद एक लाइन छोड़िए, दिनांक लिखिए, फिर लाइन छोड़िए, फिर सेवा में पत्र पाने वाले अधिकारी का नाम, पद, उसका संस्था, जैसे विद्युत अधिकारी है या फिर समाचार संपादक है तो कौन है, अमर उजाला का है, उस संस्था का नाम लिखिए। फिर किस शहर में है ये आपने बताना है। फिर एक लाइन छोड़ेंगे आप, फिर लिखेंगे विषय, विषय प्रश्न में दिया होता है, आराम से आप वहाँ से देख के लिख सकते हैं। फिर एक लाइन छोड़िए, फिर संबोधन कीजिए, महोदय या महोदया, इन शब्दों से पुल्लिंग और स्त्रीलिंग का ध्यान रखते हुए ये शब्द लिखने हैं। फिर एक लाइन छोड़िए, फिर आपकी जो विषय वस्तु है, जो आपकी समस्या है या अगर आपने आभार व्यक्त करना है तो उसके आपको तीन भागों में बांटना है। पहला भाग जिसमें समस्या और कारण बताइए, दूसरे में समाधान बताइए और तीसरे में आभार व्यक्त कीजिए। स्टार्ट करेंगे। सविनय निवेदन इस प्रकार है कि आप जिस जगह के निवासी हैं या जो भी है वो बताइए आप, फिर अपनी समस्या बताइए, दूसरे में समाधान बताइए कि कैसे इससे निपटा जा सकता है, तीसरे में आभार व्यक्त कीजिए, आशा करती हूँ कि आप मेरी समस्या की गहराई तक पहुँचेंगे। इस तरह आप इस तरह अपना आभार व्यक्त कीजिए। फिर धन्यवाद लिखिए एक लाइन छोड़ के, उसके बाद प्रार्थी, आप इसी शब्द का प्रयोग करेंगे। आप अपनी आपकी आज्ञाकारी शिष्य ये नहीं करेंगे, प्रार्थी आप इस शब्द का प्रयोग करें। उसके बाद निवेदनकर्ता का नाम, अपना नाम देना चाहते हैं तो, नहीं देना चाहते हैं तो आपकी आवाज़, अपनी आवाज़, जो भी आप मतलब नहीं तो का खा ग लिख के आप पत्र पूर्ण करेंगे। ये पत्र का प्रारूप है, आपको इस पूरे प्रारूप से ही अपने पत्र लेखन का उत्तर लिखना है। अगर आप लिखते हैं तो पत्र में आपके पास जो आता है ना, सौ शब्दों का पत्र लिखिए, तो वो अपने आप ही पूरे हो जाएँगे, आपको गिनने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और इस तरीके से एक एक लाइन छोड़ने के बाद, जैसे विषय वस्तु में भी आप एक एक लाइन छोड़ रहे हैं पहले भाग के बाद, दूसरे भाग के बाद, तो पत्र आपका बहुत ही सुंदर और आकर्षित लगेगा। बच्चों, मैं दावे से कहती हूँ, अगर आप इस तरह पत्र के प्रारूप का प्रयोग करते हुए पत्र लिखेंगे तो आपके परीक्षा में पत्र लेखन में पूरे नंबर आएँगे।